हाँ नमसकार जी नमसकेती सर जी आपका नाम क्या है भी अधर्मवीर डर्मवीर जी डर्मवीर जी आप कहां से आये हो में बतेजर माटने जी ओर्छी आपको क्या समस्य थी थी संजीवनी elyettar का ओप्रेस्न हो रहाएी यह और शन्जीव हेल्ट के र सऩोके के बारे में आपको कैसे पता चला था यहां आने से पहले आपने अपना इलाज कहां कहां करवाया था वहां आपको कोई रिलीफ मिला फिर नहीं कोई रिलीफ मिला ठीक है और संजीवनी में इलाज कराते हुए कितने दिन होगे आज आपको तेरा दिन आपको यहां पर उपचार कराते होगे और पहले से आप कैसे हो अभी आपको उठने में बैटने में चलने में किसी भी परकार की कोई समस्या है और माता जी को क्या दिक्कत थी कितने दिनों से समस्या थी इनको करीब दो थिन महीं ने शे थी इनको आपने कहां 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 इनका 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 इलाज करवाया था आपने अभी माताजी आप अपने दोन्नों हाथ उठाना उठते हैं क्या निचे करो वापी सुपर उठाओ अभी हाथ दोन्नों उठ रहे हैं ना कोई दर्द हो रहा है पहले उठ पाते थे याशे हाथ नहीं उठते थे अभी को दर्द हुआ उठाने में बिल्कुल ठीक हो समझीवनी हेल्थ केर सेंटर के बारे में आप अन्य लोगों को क्या करना चाहेंगे यह कोई भी किशी को किशी की तरह की कोई तखलीक हो दुखनों में या कमर में रीड की अट्डी में तो इदर आके अपना इलाद कर रहा हो जी बहुत लोग इदर से अच्छे उपर गए हैं अम भी तेरा दिन के अंदर इदर से डिश्चाज बहुत उपर चले गएं बिल् कि इसलिए मेरे उप्रतिसत प्रेडाम है संजीवनी अल्थ के सेंप्र का बाहर के जितने भी रोगी आपको इस सोचल मेडिया के माद्यम से देखेंगे वो आपकी बातों पे बिल्कुल विश्वास कर सकते हैं कि आपको दिक्कत थी आपने यहां उप्चार लिया है और जो मैं बताव लाव दूश के अपर अत्मार करेंगे हो जी, अभी आप दोनों को कोई समस्या नहीं है बिलकुल कोई समस्या नहीं बिलकुल ठीक हो बिलकुल ठीक है ठीक है जी धन्यवाद ओकी धन्यवाद